हेलो दोस्तों, नमस्कार एंड स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे Old Question Paper से रिलेटेड महत्वपूर्ण वीडियो के साथ एक बार फिर हम आ गए हैं आज। तो वीडियो को पूरा पूरा और लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, क्योंकि काफी अच्छे इंपॉर्टेंट और यूनिक क्वेश्चंस को आज की सीरीज में हमने शामिल किया है। तो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। The circuit training method was started by, और सर्किट ट्रेनिंग प्रशिक्षण किसके द्वारा शुरू किया गया था? आपको सभी ऑप्शन को पढ़ना है और करेक्ट आंसर हमें बताना है। और देखिए option number D is correct here, यानी कि मॉर्गन एंड एडमसन के द्वारा सर्किट ट्रेनिंग की शुरुआत की गई थी, ये यहाँ पे सही आंसर है। And the next question is asking that एक परीक्षण द्वारा प्रदर्शन की व्याख्या किस हद तक की जा सकती है वह कहलाता है, यानी कि the extent to which performance can be interpreted by a test is known as, और इसे जाना जाता है कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी के रूप में, यानी कि एक परीक्षण द्वारा प्रदर्शन की व्याख्या जिस हद तक की जा सकती है उसे कंस्ट्रक्शन वैलिडिटी के रूप में जाना जाता है। Now the next question is asking कि questions in which answers are done on one to five scale, यानी कि उस प्रकार के प्रश्न जिसमें जिन प्रश्नों के उत्तर एक से पांच के पैमाने पर दिए गए हैं उन्हें किस प्रकार से जाना जाता है और इन क्वेश्चंस को किस रूप में जाना जाता है। देखिए option number four is correct here, इन्हें पॉलीटॉमस क्वेश्चंस के रूप में जाना जाता है। Let's move to next question, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्क्रीन पे देखिए कि the National Council for Teacher Education as statutory body come into existence in pursuance of, यानी कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एक सांविधिक निकाय के रूप में अस्तित्व में कब आया था? तो देखिए इसकी स्थापना कब की गई थी, पूछा जा रहा है कि एनसीटीई जो कि बीपीएड यानी सॉरी जो कि Physical Education से रिलेटेड सभी प्रकार के कोर्सेज के लिए जो संस्था होती है जो उन्हें मान्यता प्रदान करती है, जो कोर्सेज चलाए जाते हैं उसके लिए जो मान्यता प्राप्त संस्था है वो है एनसीटीई। इसी के थ्रू सभी कोर्सेज चलाए जाते हैं। तो इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। और यहाँ पे बात की गई है कि किस नियम के तहत, तो देखिए नाइनटीन नाइंटी थ्री नंबर 73 इस अधिनियम के तहत सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को एनसीटीई यानी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की स्थापना की गई थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा सकता है। Role learning is the part of, और रोल लर्निंग का संबंध जो है वो है सोशियोलाइजेशन यानी कि समाजीकरण से। नेक्स्ट क्वेश्चन is asking कि ऑटोजेनिक प्रशिक्षण एक तकनीक है, यानी कि autogenic training is a technique. तो किस प्रकार की टेक्निक होती है? देखिए autogenic training to increase anxiety level, यानी कि शारीरिक विश्राम के लिए। ऑप्शन सॉरी Option number one is correct here, to bring about relaxation in the body, यानी कि शारीरिक विश्राम के लिए जो एक टेक्निक होती है वो होती है autogenic training technique. Okay, next question is asking कि what is the fat burning zone of training. तो क्या है करेक्ट आंसर? ऑप्शन नंबर टू, यानी कि 55 to 65 of maximum heart rate is the burning zone of training. प्रशिक्षण के वसा बर्निंग जोन की का क्राइटेरिया क्या है? तो 55 to 65 percent of maximum heart rate. Next question is asking कि Cobb's angle is measured for which of the following deformity, यानी कि निम्नलिखित में से किस विकृति के लिए कॉब्स के कोण को मापा जाता है? Which of the following deformity, यानी कि कॉब्स एंगल जो है इसका मेजरमेंट किया जाता है किस डिफॉर्मिटी के लिए? तो करेक्ट आंसर आप सभी को पता है दोस्तों, काइफोसिस। काइफोसिस जिसे कुबड़ापन, हंचबैक, हम्प बैक और राउंड बैक के रूप में भी जाना जाता है। इसके अदर नेम्स को भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो ये थोरेसिक रीजन से संबंधित एक डिफॉर्मिटी होती है और इसके कॉब्स के एंगल को मेजर किया जाता है इस डिफॉर्मिटी का पता लगाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन is asking कि व्हाट इज मार्च फ्रैक्चर, यानी कि मार्च फ्रैक्चर निम्न में से क्या है दोस्तों? और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप सभी को पता है कि जो मेटाटार्सल फ्रैक्चर होता है उसे हम मार्च फ्रैक्चर कहते हैं, लेकिन कौन से नंबर के मेटाटार्सल की बात की जा रही है? तो देखिए सेकंड और थर्ड मेटाटार्सल फ्रैक्चर को मार्च फ्रैक्चर के रूप में जाना जाता है। आप सभी को पता है कि एक लिम्ब में जो मेटाटार्सल यानी कि ये पैरों में पाए जाने वाले हैं, आपको मालूम है लोअर लिम्ब यानी कि पैरों में पाए जाने वाले जो हड्डियां होती हैं उन्हें मेटाटार्सल बोलते हैं, जो कि एंकल के नीचे पाए जाते हैं, फेलेंजेस के पहले जो मिलते हैं। तो ये पांच होते हैं और दोनों पैरों में मिला के दस होते हैं। तो ये कौन से नंबर के होते हैं जिनमें फ्रैक्चर को हम मेटा मार्च फ्रैक्चर कहते हैं? तो सेकंड और थर्ड मेटाटार्सल फ्रैक्चर को हम मार्च फ्रैक्चर के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि which of the following are correct about digestive juices and enzymes. तो डाइजेस्टिव जूस और एंजाइम के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही है? और देखिए क्या है यहाँ पे, फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ जो है वो सही है related to digestive juices. Digestive juices से संबंधित फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ यहाँ पे सही है। तो देखिए सलाइवा, सलाइवा जो होता है इसमें किस एंजाइम का, कौन सा एंजाइम पाया जाता है? सलाइवा जो कि हमारे माउथ में सिक्रीट होती है, इसमें एमाइलेज एंजाइम पाया जाता है जिसे अल्फा एमाइलेज या टाइलिन एंजाइम कहते हैं। गैस्ट्रिक एंजाइम यानी कि जो स्टमक में सिक्रीट होता है इसमें लाइपेज एंजाइम पाया जाता है जो लिपिड का पाचन करता है। एमाइलेज एंजाइम जो है वो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, गैस्ट्रिक लाइपेज लिपिड का पाचन करता है। और इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइनल फ्लूइड में यानी कि इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन में जो फ्लूइड होता है या जो जूस होता है उसमें पाया जाता है, उसमें पाए जाते हैं माल्टेज एंजाइम, जो कि माल्टोज को सिंपल शुगर में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये यहाँ पे सही मिलान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है कि who is the who is the world's first man to run marathon under two hours, यानी दो घंटे से भी कम समय में मैराथन दौड़ पूरी करने वाला दुनिया का पहला आदमी कौन है? And the correct answer is option number two, Eliud Kipchoge is correct answer. Next question is asking कि एक वयस्क को प्रतिदिन कितने प्रोटीन की आवश्यकता होती है? एक an average adult need how much protein per day? And the correct answer is option number four, यानी कि शरीर के वजन का 0.8 ग्राम पर किलोग्राम, 0.8 ग्राम पर kilogram of body weight protein की आवश्यकता होती है एक वयस्क को प्रतिदिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि Covid vaccine prepared by Pfizer is, यानी कि फाइजर के द्वारा जो कोविड वैक्सीन तैयार किया गया था तो एक्चुअली उसमें क्या पाया जाता है, तो इसमें किस किस आ, क्या होता है, इसमें messenger RNA based medicine sorry vaccine है Covid vaccine. Covid vaccine is a messenger RNA based vaccine. Next question is asking कि सिगमंड फ्रायड ने मनोविज्ञान में नए विचार का विकास किया। Sigmund Freud developed a new school of thought in psychology known as. तो सिगमंड फ्रायड ने मनोविज्ञान में किस नए विचार का विकास किया था? तो आपको पता है दोस्तों कि सिगमंड फ्रायड को मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक के रूप में जाना जाता है। तो मनोविश्लेषण यानी कि साइको एनालिसिस यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि multi factor theory of intelligence is related to, और मल्टी फैक्टर यानी कि बुद्धि बुद्धिमत्ता यानी इंटेलिजेंस का बहुकारक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो थॉर्नडाइक जी के द्वारा दिया गया था। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Next, hormone secreted by posterior pituitary, यानी कि आपको पता है कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड है इसे मास्टर ग्लैंड कहते हैं और ये बहुत से हार्मोन का सिक्रीशन करती है और दो तरह से सिक्रीशन करती है, एक एंटीरियर लोब के द्वारा सिक्रीशन करती है और दूसरा पोस्टीरियर लोब के द्वारा भी कुछ हार्मोन्स का सिक्रीशन किया जाता है दोस्तों। तो पूछा गया है क्वेश्चन में कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड की जो पोस्टीरियर लोब होती है उसके द्वारा किस हार्मोन का सिक्रीशन किया जाता है। I hope question आपको समझ में आ गया है। और देखिए सही आंसर हम आपको बता देते हैं, फर्स्ट एंड सेकेंड, यानी कि पोस्टीरियर लोब के द्वारा जो हार्मोन सिक्रीट होते हैं वो है एंटी डायूरेटिक हार्मोन एडीएस जिसे कहते हैं, और दूसरा ऑक्सीटोसिन हार्मोन जिसे कि यहाँ पे दिया गया है। और जो एंटीरियर लोब के द्वारा सिक्रीट होता है वो कौन सा हार्मोन है जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो thyroid stimulating hormone anterior lobe से सिक्रीट होता है। इसके अलावा और भी बहुत से हार्मोन सिक्रीट करती है पिट्यूटरी ग्लैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि प्लायोमेट्रिक्स को कहा जाता है, और प्लायोमेट्रिक्स यानी आपको मालूम है कि प्लायोमेट्रिक्स का संबंध रिएक्टिव जंप से है। जो जंप से रिलेटेड जो एक्टिविटीज आती हैं उनमें कौन सी एक्टिव कौन सी मेथड्स को शामिल किया जाता है, तो प्लायोमेट्रिक्स इसे कहते हैं। प्लायोमेट्रिक्स को कहा जाता है reactive jumps. Next question, best method to develop flexibility is, यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी को डेवलप करने की सबसे अच्छी मेथड कौन सी है? तो देखिए दोस्तों, बैलिस्टिक मेथड जो है ये एक अच्छी, ये एक विधि होती है फ्लेक्सिबिलिटी को मेजर करने की, लेकिन यहाँ पे सबसे अच्छी मेथड के बारे में पूछा गया है। तो देखिए स्लो मेथड भी होती है, स्लो स्ट्रेच मेथड भी होती है, बैलिस्टिक भी होती है और slow stretching and holding method ये भी होती है। लेकिन सबसे अच्छी अगर बोला जाए कि कौन सी मेथड होती है फ्लेक्सिबिलिटी को विकसित करने की, तो slow stretching and holding method, यानी कि स्ट्रेच करना बॉडी पार्ट्स को और थोड़ी देर उसी पोजीशन में रोक के रखना, ये सही तरीका होता है फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि कंप्यूटर के बारे में कौन सा जो कथन है वो सही है यहाँ पे, तो सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ जो है वो सही है रिलेटेड टू कंप्यूटर। ये देखिए यहाँ पे second, third and fourth statement बिल्कुल सही है related to computer. Okay, next question is asking that, ये देखिए कि थॉर्नडाइक द्वारा वर्णित निम्न में से कौन सी एक प्रकार की बुद्धि नहीं है। थॉर्नडाइक ने बुद्धि के जो प्रकार बताए थे उनमें से कौन सी एक प्रकार की बुद्धि नहीं है? तो देखिए भावनात्मक इंटेलिजेंस यानी कि इमोशनल इंटेलिजेंस जो है वो एक प्रकार की बुद्धि नहीं है थॉर्नडाइक के अनुसार। इसके अलावा कंक्रीट इंटेलिजेंस, एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस और सोशल इंटेलिजेंस जो है वो थॉर्नडाइक द्वारा वर्णित बुद्धि में शामिल किए जाते हैं। Next question is asking that, yes, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए बात की जा रही है आफर्ड टेस्ट के बारे में और आफर्ड बास्केटबॉल स्किल टेस्ट की बात क्वेश्चन में की गई है कि which of the following are the items of American Alliance for Health Physical Education Recreation and Dance basketball skill test. तो देखिए दोस्तों आफर्ड का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है जो कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। और अगर बात की जा रही है आफर्ड बास्केटबॉल स्किल टेस्ट की जो कि 1984 में बनाया गया था, तो इसमें कौन से टेस्ट आइटम शामिल किए जाते हैं ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। और देखिए करेक्ट आंसर क्या है, first, third, fourth and fifth is correct answer. First, third, fourth and fifth is correct answer. Option number First, third, fourth and fifth is correct answer, यानी कि speed spot shooting, number two defensive skill test, और फोर्थ नंबर देखिए the passing test and control dribble test, इनको शामिल किया जाता है। Speed spot shooting, defensive skill test, the passing test and control dribble test को शामिल किया जाता है ऑफर्ड बास्केटबॉल स्किल टेस्ट में। Next question is asking that which of the following is not a cardiovascular endurance test, यानी कि कार्डियोवेस्कुलर एंड्योरेंस टेस्ट को मापने के लिए एक टेस्ट नहीं है, निम्न में से कौन सा नहीं है? तो देखिए टटल पल्स रेशियो होता है कार्डियोवेस्कुलर एंड्योरेंस को मेजर करता है, हार्वर्ड स्टेप टेस्ट भी मेजर करता है और Cooper 12 minute run walk test भी मेजर करता है। तो कौन सा है जो मेजर नहीं करता? तो Nelson test is correct answer. Nelson test का संबंध कार्डियोवेस्कुलर एंड्योरेंस से नहीं है। तो आपको बताना है दोस्तों कि नेल्सन टेस्ट किस एबिलिटी या किस किस स्किल के मेजरमेंट के लिए आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि कौन सा सही है, आपको बताना है कि कौन सा इनमें से सही है। और देखिए सभी ऑप्शन को आप ध्यान से पढ़िए। करेक्ट आंसर हम आपको बता देते हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड फोर्थ यहाँ पे करेक्ट आंसर है। यानी कि विटामिन सी जो है वो वाटर सोलुबल विटामिन है, देन विटामिन डी जो है वो फैट सोलुबल विटामिन है, और vitamin C help in the body to absorb iron, ये भी बिल्कुल यहाँ पे सही है। तो देखिए विटामिन सी के साथ साथ विटामिन बी भी वाटर सोलुबल विटामिन में आता है, और विटामिन डी के साथ साथ vitamin K, vitamin E and vitamin D और विटामिन ए, ये सभी जो होते हैं ये फैट सोलुबल विटामिन में शामिल किए जाते हैं। ओके, तो ये जो है यहाँ पे के, ई और ए भी होते हैं विटामिन डी के अलावा, और सी के अलावा विटामिन बी एंड एच, यानी जिस विटामिन बी को ही एच के नाम से जाना जाता है, तो ये यहाँ पे शामिल किए जाते हैं वाटर सोलुबल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा एनाबोलिक एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड के दुष्प्रभावों के बारे में सही नहीं है? Which of the following is not correct about the side effect of anabolic androgenic steroid? और देखिए करेक्ट आंसर क्या है कि टेस्टिकुलर हाइपरट्रॉफी जो होता है ये कॉज नहीं होता है एनाबोलिक एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड से। Okay, this is correct answer कि टेस्टिकुलर हाइपरट्रॉफी जो है एनाबोलिक एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड के दुष्प्रभावों में शामिल नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि इन होमोलॉगस ब्लड डोपिंग और होमोलॉगस रक्त डोपिंग यानी ब्लड डोपिंग से क्या संबंध है, तो क्या है, उनसे क्या मतलब है? तो another person blood is transfused, कि होमोलॉगस ब्लड डोपिंग में दूसरे व्यक्ति का रक्त ट्रांसफ्यूज किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन Karma Yoga is based on the technique of, यानी कि कर्म योग शिक्षाओं पर आधारित है। कौन सी शिक्षाओं पर आधारित है? देखिए Bhagavad Gita is correct answer. जी हाँ दोस्तों, कर्म योग जो है वो भगवत गीता की शिक्षाओं पर आधारित है, आप सभी को पता है। Next question, the Ajna chakra is located at, और अजना चक्र जो होता है वो कहाँ पे पाया जाता है? देखिए भौं के बीच में, eyebrow centre. Ajna chakra is located at eyebrow centre, भौं के बीच में पाया जाता है। Next, variability of the sampling distribution is known as, यानी कि नमूना वितरण की परिवर्तनशीलता को किस रूप में जाना जाता है? तो स्टैंडर्ड एरर या मानक त्रुटि के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग, निम्नलिखित में से कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो देखिए सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड फैट से रिलेटेड स्टेटमेंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं, हम आपको सही आंसर बता देते हैं। फर्स्ट, सेकंड एंड फोर्थ यहाँ पे बिल्कुल सही है कि saturated fats are solid at room temperature. दूसरा, unsaturated fats are mostly found in vegetables. और फोर्थ नंबर यानी कि omega six fatty acid is an example of unsaturated fatty acid. तो ये first, second and fourth statement यहाँ पे बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि flat feet is also known as, यानी कि फ्लैट फीट के रूप में किसे जाना जाता है? और बताइए क्या है correct answer? Pes planus. Pes planus के नाम से भी फ्लैट फीट को जाना जाता है। तो दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज है, आई होप आपको समझ में आ रहे होंगे क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि biceps curl with barbell is an example of, यानी कि बारबेल के साथ बाइसेप्स कर्ल जो होता है वो किस प्रकार के एक्सरसाइज का एग्जाम्पल है? तो इसे आइसोटोनिक कॉन्ट्रैक्शन के रूप में जाना जाता है, जिसमें जो मस, जो लेंथ होती है वो जो मसल्स की जो लेंथ होती है वो या तो बढ़ जाती है जिसे हम इसेंट्रिक कहते हैं, या फिर घट जाती है जिसे हम कंसेंट्रिक कहते हैं। तो ये यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग कि which of the following are WBC, यानी कि निम्न में से डब्ल्यूबीसी कौन कौन सी है? तो कौन से टाइप है जो कि डब्ल्यूबीसी में आते हैं? देखिए न्यूट्रोफिल इज करेक्ट, मोनोसाइट और इओसिनोफिल, बेसोफिल ये सभी आते हैं, सिर्फ और सिर्फ बायोटिन नहीं आता है। तो करेक्ट आंसर देखिए first, second, fourth and fifth is correct answer. First, second, fourth and fifth. पहले ही हमने आपको बता दिया है कि न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट, इओसिनोफिल और बेसोफिल एक प्रकार की डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड कार्पसल्स में शामिल की जाती हैं, लेकिन बायोटिन जो है ये किसी भी प्रकार की डब्ल्यूबीसी में नहीं आता है। ये विटामिन बी के एक प्रकार में शामिल किया जाता है बायोटिन को। देखिए नए नियमों के अनुसार मैराथन और अन्य दौड़ों के जूतों के सोल की मोटाई कितने से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मैराथन और अन्य दौड़ों के जूतों के सोल की मोटाई की बात की जा रही है तो 40 mm is correct answer. Next question is asking कि which of the following are health related fitness component. और हेल्थ रिलेटेड फिटनेस कंपोनेंट देखिए निम्न में से कौन से हैं, तो बॉडी कंपोजिशन है, फ्लेक्सिबिलिटी है और मसल एंड्योरेंस है। मसल एंड्योरेंस के साथ साथ कार्डियो वेस्कुलर एंड्योरेंस को भी शामिल किया जाता है किसमें, हेल्थ रिलेटेड फिटनेस कंपोनेंट्स में। Body composition, flexibility, muscular endurance and cardiovascular endurance जो होते हैं वो हेल्थ रिलेटेड फिटनेस में शामिल किए जाते हैं। इसके अलावा पावर, एजिलिटी, स्पीड, बैलेंस और कोऑर्डिनेशन और रिएक्शन टाइम को skill related physical skill related components में शामिल किया जाता है। तो देखिए क्या है correct answer, first, second and fifth यहाँ पे सही है। ओके, मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि which of the following are correct. तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कौन सा स्टेटमेंट सही है ये बताना है आपको यहाँ पे। And the correct answer first and second जो है वो बिल्कुल सही है। क्रायोथेरेपी रिड्यूसेस मसल स्पाज्म, यानी क्रायोथेरेपी मांसपेशियों की ऐंठन को कम करती है, बिल्कुल सही है। बर्फ से उपचार करना, ठंडे पानी से उपचार करना, आइस पैक से उपचार करना क्रायोथेरेपी के अंतर्गत आता है। Heat therapy increases local metabolism, और हीट थेरेपी यानी कि जो गर्म पानी से या जो गर्म चीजों का इस्तेमाल करके जो किया जाता है, तो heat therapy increases local metabolism, ये सही है यहाँ पे। Next question is asking that in the injury of shoulder rotator cuff, यानी कि शोल्डर रोटेटर कफ की चोट में, शोल्डर यानी कंधे के रोटेटर कफ की चोट में निम्नलिखित में से किन मांसपेशियों के टेंडन घायल हो जाते हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ बिल्कुल सही है। सभी प्रकार के ये जो टेंडन होते हैं ये घायल हो जाते हैं कंधे के रोटेटर कफ चोट में, यानी कि subscapularis, biceps tendon, supraspinatus, infraspinatus, teres minor और टेरेस मेजर, ये सभी प्रकार के टेंडन इंजर्ड हो जाते हैं कंधे के रोटेटर कफ इंजरी में। Next question is asking that resting potential के दौरान सेल मेम्ब्रेन होता है, and the correct answer is statement number two and three. Almost permeable to potassium, यानी कि रेस्टिंग पोटेंशियल यानी कि जो आ, आराम की अवस्था में जो एक पोटेंशियल होता है, तो यानी कि इस बात की जा रही है मसल कॉन्ट्रैक्शन के स्टेप्स के बारे में, तो रेस्टिंग पोटेंशियल के दौरान जो सेल मेम्ब्रेन होती है तो उसके वो क्या होगा, पोटेशियम के लिए लगभग पारगम्य यानी ऑलमोस्ट परमिएबल टू पोटेशियम सही है, और ऑलमोस्ट इम्परमिएबल टू सोडियम यानी सोडियम के लिए इम्परमिएबल होती है और पोटेशियम के लिए परमिएबल होती है सेल मेम्ब्रेन यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन, आउटर कवरिंग जो होती है हमारी मसल्स की। Okay, next question is asking that which of the following are correct. Okay, ये भी इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि पाठ्यक्रम विकास एक चक्रीय प्रक्रिया है, निम्न में से कौन सा चक्र का एक प्रकार नहीं है? And the correct answer is option number fourth, controlling is correct here. Okay, तो दोस्तों मूव करते हैं हम, sorry this was the last question of the series. इसी तरह के दूसरे Old Question Paper की सीरीज हम आपके लिए जल्दी ही लेके जरूर आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye.